Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB tech vlog. तो दोस्तों फाइनली आज हम लोग करने वाले हैं Kospet prime S watch का फुल Review. जानेंगे फीचर्स के बारे में, क्या इसमें अच्छा है क्या बुरा है और क्या आप लोगों को इस वॉच को परचेस करना चाहिए या नहीं, सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ। बाकी इस वॉच में आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं, तो वीडियो थोड़ा सा लंबी होने वाली है, बट वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, इसकी बिल्कुल भी ना करें। बाकी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस वॉच की बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की डिज़ाइन मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी लगती है और ऊपर साइड में आपको क्रोम की एक रिंग भी मिल जाती है, इसकी वजह से इसकी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। वहीं बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक बिल्ड मिल जाती है, तो बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है बट उतनी ज़्यादा सॉलिड नहीं है। और स्टेप की बात करें तो स्टेप की क्वालिटी भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है और काफ़ी चौड़ा यहाँ पर आपको स्टेप मिलता है 44 mm का, क्योंकि वॉच का साइज़ काफ़ी बड़ा है तो स्टेप भी आपको काफ़ी चौड़ा देखने को मिल जाता है। और वेट की बात करें तो इस वॉच का वेट है 68 ग्राम, तो काफ़ी ज़्यादा हेवी है और अगर आप इसको पहनते हैं तो आपको फील होगा। उसके बाद थिकनेस की बात करें तो 16.7 mm इसकी थिकनेस है, तो काफ़ी मोटी और काफ़ी बड़ी वॉच है। तो जिन लोगों की रिस्ट पतली है या फिर मीडियम साइज़ की है तो उन लोगों के ऊपर बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है ये। बाकी जिन लोगों की रिस्ट काफ़ी चौड़ी है तो उन लोगों के ऊपर ये वॉच काफ़ी अच्छी लगने वाली है, खास करके द ग्रेट इंडियन खली के ऊपर ये वॉच काफ़ी अच्छी लगने वाली है। उसके साथ ही इस वॉच में आपको I P sixty seven की रेटिंग भी मिल जाती है, जो कि स्विमिंग के लिए आइडियल नहीं है। हाँ, बारिश में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, बट आप पानी में इसको लेकर जाना अवॉइड कीजिए, क्योंकि अगर ये वॉच ख़राब होती है तो यहाँ पर इंडिया में इसके पार्ट्स अवेलेबल नहीं है और ये बन नहीं पाएगी, तो पानी में बिल्कुल भी इसको यूज़ मत करना। आते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ, तो यहाँ पर आपको 1.6 इंचेस की काफ़ी बड़ी आईपीएस डिस्प्ले मिल जाती है और इसमें आपको 400 बाई 400 पिक्सल का रेजोल्यूशन मिल जाता है। बट जाहिर सी बात है जो डिस्प्ले का साइज़ है काफ़ी बड़ा है तो डिस्प्ले उतनी ज़्यादा शार्प नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें पिक्सल नज़र आएंगे। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और ब्राइटनेस की बात करें तो काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है, अगर आप आउटडोर में भी यूज़ करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी और टच वगैरह भी काफ़ी स्मूथ आपको देखने को मिल जाता है इसमें। बाकी बेजल की बात करें तो देख सकते हैं आपको बिल्कुल ना के बराबर बेजल देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। उसके साथ ही वॉच फेस की बात करें तो इसमें आपको 70 प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाता है। एप्लीकेशन की बात करें या फिर वॉच की बात करें तो दोनों में वही वॉच फेस आपको देखने को मिलते हैं। बाकी इसमें आपको रिस्ट वेक फंक्शन भी मिल जाता है और काफ़ी फास्ट रिस्पॉन्स देता है। आप जैसे ही हैंड को ट्विस्ट करेंगे इसकी डिस्प्ले ऑन हो जाती है। बाकी इसमें आपको कस्टम वॉच फेस का फीचर नहीं मिलता है, तो आप अपने फ़ोटो को वॉलपेपर की तरह नहीं लगा सकते हैं। और मैंने यहाँ पर इसके कैमरे से फ़ोटो क्लिक किया और सोचा कि इसको वॉलपेपर की तरह लगा सकें, तो वो भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, तो वॉलपेपर आप सेट नहीं कर सकते हैं इसमें, जो कि मुझे काफ़ी अजीब लगा। फिटनेस वाले फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको 31 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं, जिसमें वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग ये सब मोड्स दिए गए हैं। और इस वॉच में आपको जीपीएस तो मिल जाता है, गूगल मैप मिल जाता है, बट जब आप फिटनेस एक्टिविटी करते हैं तो वहाँ पर जीपीएस वर्क नहीं करता है। और इसके पेडोमीटर की एक्यूरेसी की बात करें तो काफ़ी एक्यूरेट रिजल्ट आते हैं। सबसे पहले मैंने 200 स्टेप्स लिए तो इसने 196 काउंट किए, उसके बाद मैंने 250 स्टेप्स लिए और इसने 242 काउंट किए, तो रिजल्ट काफ़ी एक्यूरेट आया।
बाकी जीपीएस इसमें वर्क नहीं करता है। उसके बाद यहाँ पर आपको हार्ट रेट का फीचर मिल जाता है और इसकी हार्ट रेट की एक्यूरेसी काफ़ी ज़बरदस्त है। मैंने इसको ऑक्सीमीटर के साथ कंपेयर किया तो रीडिंग बिल्कुल मैच कर रही थी। पहले मैंने नॉर्मली चेक किया, उसके बाद मैं दौड़ कराया, दोबारा से चेक किया तो भी रीडिंग काफ़ी हद तक मैच कर रही थी। तो हार्ट रेट की एक्यूरेसी ज़बरदस्त देखने को मिल जाती है। उसके बाद इस वॉच में आपको एस पी का फीचर भी मिल जाता है और यहाँ पर आपको अलग से सेंसर भी मिल जाता है। तो इसमें एस पी वाला फीचर रियल है, बट इसको मैंने ऑक्सीमीटर के साथ कंपेयर किया तो रीडिंग काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे आ रही थी। इसमें जो एस पी टू मेरा 89 तक चला गया, तो एस पी टू बिल्कुल भी एक्यूरेट नहीं है और आप किसी भी वॉच पर रिलाई नहीं कर सकते हैं। बाकी हार्ट रेट की बात करें या फिर एस पी टू की बात करें, ये सरफेस की रीडिंग नहीं लेती है, तो सेंसर काफ़ी एक्यूरेट है। उसके बाद इसमें स्लीप ट्रैकिंग फीचर भी मिल जाता है, बट मैंने इसको चेक नहीं किया क्योंकि काफ़ी बड़ी वॉच है और इसको पहनकर सोना पॉसिबल नहीं था मेरे लिए, नींद नहीं आ रही थी, तो इसलिए मैंने इसमें स्लीप ट्रैकिंग नहीं की। बाकी कैसा रिजल्ट आता है वो मुझे नहीं पता। उसके बाद यहाँ पर आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज का फीचर मिल जाता है, तो इनहेल एक्सहेल करके आप अपनी ब्रीथ को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो यही कुछ फिटनेस वाले फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं उन फीचर्स की जो कि इस वॉच को Smart watch से भी ज़्यादा स्मार्ट बना देती है। यहाँ पर आपको इस वॉच में दो कैमरे देखने को मिल जाते हैं। एक फ्रंट कैमरा दिया गया है 5 मेगापिक्सल का, जिससे आप फोटो क्लिक कर सकते हैं और वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। उसके साथ ही यहाँ पर आपको ऊपर साइड में भी एक कैमरा मिल जाता है जो कि 8 मेगापिक्सल का है और इसकी मदद से भी आप फोटो क्लिक कर सकते हैं और वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसके कैमरे का सैंपल आप लोगों को दिखा देता हूँ।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Kospet prime S के फ्रंट कैमरे से, जो कि 5 मेगापिक्सल का है और इसकी क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह की आपको देखने को मिलती है। बाकी अभी मैं स्विच करने वाला हूँ उसके रेयर कैमरे में जो कि ऊपर साइड में दिया गया है, जो कि है 8 मेगापिक्सल का। तो उसकी भी वीडियो टेस्टिंग करते हैं कि किस तरह से क्वालिटी मिलती है। और ये है इसका रेयर कैमरा जो कि ऊपर साइड में दिया गया है, जो कि है 8 मेगापिक्सल का। और जो ऑडियो सुन रहे हैं वो भी इसी वॉच से रिकॉर्ड हो रही है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह की आपको क्वालिटी देखने को मिल जाती है। और सामने सन है, सूरज है, तो देख सकते हैं जो डायनेमिक रेंज है वो बिल्कुल बेकार लग रही है। बाकी इसको बाद में बड़ी स्क्रीन पर देखेंगे तो पता चलेगा किस तरह से क्वालिटी मिलती है।
तो कैमरे की क्वालिटी मुझे डिसेंट लगी Smart watch के हिसाब से। बाकी दूसरे फीचर्स की बात करें तो इस वॉच में आपको सिम का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो यहाँ पर आप नैनो सिम लगा सकते हैं। और इसमें आपको फोर जी एल टी का सपोर्ट मिलता है, वोल्टी का सपोर्ट नहीं मिलता है। और मैंने इसमें जियो सिम टेस्ट किया तो जियो सिम वर्क नहीं कर रहा था। उसके बाद मैंने एयरटेल का सिम इसमें यूज़ किया और एयरटेल अच्छे से वर्क कर रहा था। तो सिम लगाकर आप कॉल पर बात भी इसमें कर सकते हैं। बाकी स्पीकर की क्वालिटी की बात करें तो स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, काफ़ी क्रिस्प और क्लियर आवाज़ आती है। और मैंने इसमें काफ़ी सारे कॉल अटेंड किए तो काफ़ी अच्छे से बात हो रही थी, सामने वाले के पास आवाज़ अच्छे से जा रही थी और उसकी भी आवाज़ अच्छे से आ रही थी, तो कॉल में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली मुझे।
एयरटेल में आपका स्वागत है। हमें बेहद खुशी है एयरटेल को पेश करते हुए एक प्लान आपके सभी प्लान के लिए। अधिक जानकारी के लिए www.airtel.in पर जाएं।
परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको क्वाड कोर सीपीयू मिल जाता है इस वॉच में और वन जीबी की रैम, सिक्सटीन जीबी का स्टोरेज मिल जाता है। तो यहाँ पर आप सॉन्ग वगैरह स्टोर कर सकते हैं या फिर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और हल्के फुल्के गेम भी आप खेल सकते हैं इसमें। मैंने सबवे सर्फर्स इसमें खेला और काफ़ी अच्छे से चल रहा था, कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। बाकी ऐसा नहीं कि आप पबजी इसमें खेल सकते हैं क्योंकि काफ़ी छोटी स्क्रीन है पबजी के लिए और उतना ज़्यादा हैवी इसमें प्रोसेसर देखने को नहीं मिलता है। एक बार इसमें गेम भी प्ले करके देखते हैं कि कितनी देर में सबवे सर्फर्स ऑन होता है। तो देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ गेम इसमें प्ले हो जाता है। बाकी ओपन होने में लगभग एक मिनट का टाइम लगता है इसको। बाकी एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो ये एंड्रॉयड 9.1 पे रन कर रही है जो कि काफ़ी ओल्ड हो चुका है। और सिक्योरिटी पैच अपडेट की बात करें तो मार्च 2020 का यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलता है। तो वॉच में अपडेट आएगा या नहीं वो तो काफ़ी मुश्किल है और उम्मीद नहीं है कि इसमें कोई अपडेट आएगा। अब इसके मेन्यू में जाते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या फीचर्स इसमें मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको फ़ोन का फीचर मिल जाता है और इसमें आपको डायल पैड भी मिल जाता है, तो किसी का भी नंबर आप डायल कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट्स का फीचर मिल जाता है, तो आप नंबर को इसमें सेव कर सकते हैं। उसके बाद एसएमएस और यहाँ पर आपको सेटिंग्स मिल जाती है और जैसे आपके फ़ोन में सेटिंग्स रहती है उसी तरह की सेटिंग्स यहाँ पर भी देखने को मिल जाती है, जैसे कि battery, display, sound, storage, location, Google, system और अबाउट फ़ोन। अबाउट फ़ोन में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं I M E I number आपको मिल जाता है। उसके बाद वन जी बी की रैम, सिक्सटीन जी बी का आपको रोम मिल जाता है और एंड्रॉयड 9.1 पर ये रन कर रही है वॉच। बाकी सिक्योरिटी पैच अपडेट की बात करें तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ इसमें। तो देख सकते हैं मार्च 2020 का आपको सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलता है इसमें। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको हार्ट रेट, जैसा कि मैंने बताया, blood oxygen, sleep, breathing exercise. उसके बाद यहाँ पर आपको ब्राउज़र भी मिल जाता है, तो यहाँ पर आप नेट सर्फिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कैमरे का फीचर मिल जाता है, इसमें आपको गैलरी भी मिल जाती है जैसे कि आपके स्मार्टफोन में मिलती है, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोटो वगैरह, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको कैलेंडर मिल जाता है और देखते हैं इसको ओपन करके तो कुछ इस तरह का आपको कैलेंडर मिल जाता है और आप मनचाही डेट को देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अलार्म का फीचर मिल जाता है, यहाँ पर आपको म्यूज़िक का फीचर मिल जाता है। तो म्यूज़िक में जाएंगे तो यहाँ पर म्यूज़िक को आप कंट्रोल कर सकते हैं अगर आपकी वॉच फ़ोन से कनेक्ट है तो। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको वॉइस रिकॉर्डर का फीचर मिल जाता है, तो वॉइस रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं और क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है। उसके बाद फाइल मैनेजर और यहाँ पर आपको वेदर फोरकास्ट का फीचर मिल जाता है।
और देख सकते हैं आपको हफ्ते भर का वेदर शो हो जाता है इसमें। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको फिटनेस मोड मिल जाते हैं। उसके बाद डेस्कटॉप सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मेन्यू स्टाइल भी मिल जाती है और देख सकते हैं आपको लगभग चार तरह की मेन्यू स्टाइल भी मिल जाती है। तो अगर आपको इस तरह की रखना है या फिर इस तरह की तो आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको स्विच स्टाइल का फीचर मिल जाता है, तो आपको कैसा ट्रांजेक्शन चाहिए वो सब यहाँ से आप सेट कर सकते हैं, जैसा कि स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आपको गूगल का फीचर मिल जाता है, यहाँ पर आपको प्ले स्टोर मिल जाता है और प्ले स्टोर को यहाँ पर मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं आप किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं बैक और यहाँ पर आपको मैप का फीचर मिल जाता है, तो गूगल मैप को आप यहाँ से देख सकते हैं, बट यहाँ पर आप उसको जूम इन और जूम आउट नहीं कर सकते हैं, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं अभी मैप ओपन हो गया है, बट इसको जूम करते हैं तो जूम नहीं होता है। और सर्च करने के लिए भी देख सकते हैं जो सर्च बार है वो पूरा कटा हुआ है, तो उतने अच्छे से आप सर्च नहीं कर सकते हैं इसमें। बाकी इसमें कीबोर्ड का आपको सपोर्ट मिल जाता है, तो टाइप वगैरह आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑप्टिमाइजेशन का फीचर मिल जाता है, तो इसमें जाते हैं तो यहाँ पर क्लीन टास्क तो क्लीन कर सकते हैं और स्क्रीन को लॉक भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें आपको फेस लॉक का फीचर भी मिल जाता है, बट ये उतने अच्छे से वर्क नहीं करता है क्योंकि कैमरे की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। तो अगर आप बिल्कुल ब्राइट एरिया में रहेंगे, आप आउटडोर में रहेंगे तो ये वर्क करता है, अंधेरे में ये वर्क नहीं करता है। उसके बाद थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अडेप्टर मिल जाता है, ऐप फ्रीज, ये सब फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको वॉच फेस स्टोर मिल जाता है, जहाँ पर नए नए वॉच फेस आते रहते हैं और आप उसको इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे अच्छे वॉच फेस यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप स्टोर मिल जाती है, तो यहाँ से भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको गूगल पे अपनी आईडी नहीं बनानी है तो यहाँ से आप डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको असिस्टेंट का फीचर मिल जाता है, तो यहाँ पर कनेक्ट फ़ोन और रिमोट कैप्चर, म्यूज़िक कंट्रोल, ये सब फीचर्स आप यूज़ कर सकते हैं। फाइंड my device का फीचर यूज़ कर सकते हैं, बट इसके लिए आपको वॉच को फ़ोन से कनेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर भी आपको फेस लॉक का फीचर मिल जाता है। यहाँ पर ही मैंने यूट्यूब को डाउनलोड किया है तो यूट्यूब आप देख सकते हैं। उसके बाद कैलकुलेटर मैंने डाउनलोड किया है और यहाँ पर मैंने म्यूज़िक प्लेयर को भी डाउनलोड किया है। तो यहाँ पर मैं एक सॉन्ग भी आप लोगों को प्ले करके इसमें सुनाता हूँ। तो स्पीकर की क्वालिटी भी काफ़ी मस्त यहाँ पर देखने को मिल जाती है, काफ़ी लाउड और काफ़ी क्रिस्प आवाज़ आती है। तो काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एक बार यूट्यूब भी ओपन करके देखते हैं और यूट्यूब में आप सर्च नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो सर्च आइकन आता है वो यहाँ पर शो नहीं होता है, देख सकते हैं, क्योंकि इसकी डिस्प्ले राउंड है। तो यहाँ पर आप वीडियो को सर्च नहीं कर सकते हैं, बट इस तरह से आप स्वाइप करके वीडियो को देख सकते हैं। और यहाँ पर मेरी वीडियो शो हो रही है तो इसको ही प्ले करते हैं क्योंकि कॉपीराइट इशू हो सकता है।
कैसे आप सब? I hope अच्छे होंगे, मज़े होंगे। मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ज़बरदस्त वॉच के बारे में जिसका नाम है D seven pro max. आज इसकी unboxing करेंगे, देखेंगे बॉक्स में क्या क्या मिलता है और क्या क्या फीचर्स इस वॉच में मिलने वाले हैं। तो अगर आप लोग इस वॉच को परचेस करने की सोच रहे हैं, वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियो देखकर चले जाते हैं।
तो कुछ यहाँ पर आपको लिमिटेशन देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि स्मार्टफोन की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी मुझे कुछ लोगों की तलाश है जो लोग वीडियो को देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो देख सकते हैं 94% ऐसे लोग हैं जो लोग वीडियो को देखकर चले जाते हैं।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें चैनल को और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। बाकी हाँ, यहाँ पर आपको अनलिमिटेड एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाता है, आप जो चाहे एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। एक भाई साहब ने मेरी unboxing वाली वीडियो पे कमेंट किया था कि क्या हम इसमें जी कैम को इंस्टॉल कर सकते हैं, तो हाँ भाई कर सकते हैं, बट क्या फ़ायदा है, क्योंकि इसका जो कैमरे का हार्डवेयर है वो उतना तगड़ा नहीं है। तो जी कैम को इंस्टॉल करने के बाद भी उतनी अच्छी इमेज क्वालिटी नहीं मिलेगी आपको। कनेक्टिविटी के लिए इस वॉच में आपको दो ब्लूटूथ मिल जाते हैं, एक 4.0 मिलता है और एक 4.1 का सपोर्ट मिल जाता है। बाकी इस वॉच में आपको वाईफाई का सपोर्ट भी मिल जाता है और वाईफाई को कनेक्ट करके आप यूट्यूब की वीडियोस वगैरह देख सकते हैं और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी ऐप सपोर्ट की बात करें तो इसमें आपको गाओ फिट एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाता है। और एप्लीकेशन की बात करें तो सबसे पहले पेज पर जाएंगे तो आप जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं। दूसरे पेज पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको काफ़ी सारे वॉच फेस देखने को मिल जाते हैं और तीसरे पेज पर जाएंगे तो वहाँ से आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं। तो सिंपल से आपको एप्लीकेशन मिल जाती है और कनेक्टिविटी इसकी काफ़ी अच्छी थी, बट अभी वॉच फ़ोन से कनेक्ट नहीं हो रही है। मैंने काफ़ी बार ट्राई किया, इसको रिस्टार्ट भी किया, बट ये कनेक्ट नहीं हो रही थी। तो अब मैं इसको रीसेट करूँगा, उसके बाद मैं चेक करूँगा, अगर ये कनेक्ट हो जाती है तो मैं वीडियो में इसको ऐड कर दूँगा। बाकी अभी ये कनेक्ट नहीं है फ़ोन के साथ। बाकी नोटिफिकेशन की बात करें तो अगर आप इसमें सिम लगाकर यूज़ करेंगे तो आपको कॉल की नोटिफिकेशन आएगी और कॉल आप रिसीव करके बात कर सकते हैं। और उसके साथ ही मैसेज की भी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, मैसेज मिलता रहेगा और पूरा मैसेज इसमें आ जाता है। बाकी अगर आप इसमें व्हाट्सअप को इंस्टॉल करते हैं तो व्हाट्सअप भी आप इसमें चला सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने वॉच को रीसेट कर दिया और वॉच फ़ोन से कनेक्ट हो गई, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो शायद कोई इशू था जो कनेक्ट नहीं हो रही थी। बाकी जब आप फ़ोन से इसको कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पर कॉल की नोटिफिकेशन आती है, बट आप कॉल को रिसीव नहीं कर सकते हैं, बस रिजेक्ट कर सकते हैं। और मैसेज की नोटिफिकेशन का यहाँ पर आपको कोई भी सपोर्ट नहीं मिलता है इसमें। यूआई की बात करें तो इस वॉच में आपको काफ़ी बटरी स्मूथ यूआई देखने को मिल जाता है। सबसे पहले ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये पेज मिलेगा जहाँ पर आपको टाइम, डेट, उसके बाद बैटरी इंडिकेटर, नेटवर्क और यहाँ पर अगर आपकी वॉच फ़ोन से कनेक्ट है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद स्लाइड करेंगे तो यहाँ से आप वाईफाई को, ब्लूटूथ, उसके बाद डेटा, एरोप्लेन मोड और ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सब फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ से आप मोड को स्विच कर सकते हैं और इसमें आपको दो मोड मिलता है, एक एंड्रॉयड मोड मिलता है और दूसरा मिलता है स्पोर्ट्स मोड। उसके बाद सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ से आप वॉच को क्लीन कर सकते हैं।
नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ से एक्टिविटी रिकॉर्ड्स देख सकते हैं और लेफ्ट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन शो हो जाती है। उसके बाद राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आप मेन्यू में चले जाएंगे जहाँ पर आपको सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और दोबारा आप स्वाइप करेंगे तो यहाँ से आप स्पोर्ट्स मोड में चले जाएंगे। उसके बाद डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से आप वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं और देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ आपको एनिमेशन देखने को मिल जाता है इसमें। और इस वॉच में आपको दो बटन मिलती है, ऊपर वाले बटन को प्रेस करेंगे तो आप बैक जाएंगे और नीचे वाले बटन को प्रेस करेंगे तो आप होम स्क्रीन पर चले आएंगे। बाकी नीचे वाले बटन को प्रेस करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से आप वॉच को शट डाउन कर सकते हैं, रिबूट कर सकते हैं। और नीचे साइड में आपको रिसेंट टास्क का फीचर भी मिल जाता है, तो रिसेंट एप्लीकेशन को आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इसको इस तरह से आप क्लीन भी कर सकते हैं। तो यूआई मुझे काफ़ी इसका बटर स्मूथ देखने को मिला। जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि इसमें आपको दो मोड मिलते हैं, एक स्पोर्ट्स मोड मिलता है और दूसरा मिलता है एंड्रॉयड मोड। तो एंड्रॉयड मोड में आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं, और एक स्मार्टफोन की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी एक बार स्विच करते हैं इसको स्पोर्ट्स मोड में और देखते हैं कि क्या-क्या फीचर्स वहाँ पर मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको काफ़ी लिमिटेड फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि heart rate, blood oxygen, sleep, ये सब फीचर्स मिल जाते हैं जो फिटनेस से रिलेटेड हैं। यहाँ पर आपको कॉलिंग फीचर नहीं मिलता है, ना ही आप कैमरे को यूज़ कर सकते हैं। अब लास्ट में आ जाते हैं इसकी बैटरी बैकअप पे। तो यहाँ पर आपको वन थाउजेंड फिफ्टी एम एच की काफ़ी मैसिव बैटरी मिल जाती है, बट ये वॉच एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पे रन करती है तो इतनी बैटरी भी सफिशिएंट नहीं है। और इसमें आपको एक से डेढ़ दिन का ही बैटरी बैकअप मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। बाकी अगर आप ज़्यादा यूज़ करेंगे तो हो सकता है आपको एक दिन का ही बैटरी बैकअप देखने को मिले। तो अगर आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहिए तो आप स्पोर्ट्स मोड में इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर आपको सारे फीचर्स चाहिए तो आप एंड्रॉयड मोड में यूज़ करेंगे तो आपको एक दिन का ही बैटरी बैकअप मिलेगा। और चार्जिंग स्पीड की बात करें तो इसको चार्ज होने में दो घंटे लगते हैं। तो बैटरी बैकअप मुझे उतना अच्छा नहीं लगा इसका। तो अब आते हैं फाइनल वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो प्राइस की बात करें तो मैंने इसको आठ हज़ार छः सौ रुपये में बैंगुड डॉट कॉम से परचेज़ किया है और आठ हज़ार छः सौ के हिसाब से मुझे काफ़ी सही वॉच लगी, क्योंकि यहाँ पर आपको दुनिया भर के फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको प्ले स्टोर का सपोर्ट मिल जाता है, यूट्यूब पर वीडियोस आप देख सकते हैं, कैमरा मिल जाता है, वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, तो काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। और मुझे एक्सपीरियंस करना था android watch को, तो मैंने इसको परचेस किया। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वॉच है, काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। बट हाँ, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी लिमिटेशन भी मिलती है। ऐसा नहीं है कि आप स्मार्टफोन की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी जगहों पर यहाँ पर जैसे कि यूट्यूब में आप वीडियोस को सर्च नहीं कर सकते हैं, उसके बाद गूगल मैप में आप जूम इन जूम आउट नहीं कर सकते हैं। तो बहुत सारे फीचर्स इसमें उस तरह वर्क नहीं करते हैं जैसा कि आपको स्मार्टफोन में देखने को मिलते हैं। बट फिर भी काफ़ी सारे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। तो आठ हज़ार छः सौ में ये वर्थ it है, आप लोग इसको ले सकते हैं। बाकी काफ़ी मोटी और काफ़ी बड़ी वॉच है, तो <laughs> ये उतनी कंफर्टेबल नहीं है। तो अगर आप लोगों को लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बैंगुड डॉट कॉम का, वहाँ से आप जाकर परचेस कर सकते हैं। और थोड़ा रिस्की रहता है, बट मेरी तो वॉच आ गई इक्कीसवें दिन, बीस दिन के बाद, और हो सकता है आप लोगों की भी आ जाए। बाकी इस वॉच को मैं रीसेल करने वाला हूँ, तो अगर आप लोगों में से किसी को लेना है तो इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर मुझे डीएम कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.